नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं One India मैं हूँ प्रशान्द शर्मा इस साल हुए Tokyo Olympics में भारत का प्रदर्शन कमाल कर रहा है इस साल भारत ने अपने Olympic इतिहास में सबसे ज़्यादा 7 पदक जीत कर इतिहास रचा था भारत ने इस बार कई सालों के बाद गोल्ड मेडल का सुआच चकाज जो भारत के लिए नीरत चोपडा भालर फेक्स परदा में लेकर आये थी हाला कि Tokyo Olympics को खत्म है आज पूरा एक महीना हो गया है मगर भारत में इसका जशन अभी तक जारी है अब पंजाब के मुखे मंतरी कैपटन अमरिंदर सिंग ने भी इस जशन का हिस्सा बनने का फैसला किया है अमरिंदर सिंग एक बार फिर से शेफ की टोपी पहनने वाले है कैपटन अमरिंदर सिंग ने पंजाब के Tokyo Olympics पदक विजेताओं की मेजबानी करते हुए उनके लिए खाना बनाने का वादा किया था बुदवार को वो मुहाली में अपने फार्म हाउस मुहिंदर बाग में उनकी मिजबानी करेंगे इस डिनर में भारत के गोल्डन बॉई नीरा चोपडा के शामिल होने की भी खबरे सामने आ रही है इस खास कारेकरम में राज्य कॉंग्रिस प्रमुख नवजोट सिंग सिध्धू आमंतरित नहीं है लेकिन क्रिकिट से राजनेता के करीबी सहीयोगी और PPCC के प्रभारी महसचीव और पूर्व हौकी ओलंपियन परगट सिंग को रात्री भोच के लिए आमंतरित किया है CM के मीडिया सलहाकार रवीन धुकराल ने ट्वीट में कहा पटियाला के वियनजनों से लेकर पुलाव, भेड का बच्चा, चिकन, आलू और जर्दा चावल तक CM कैप्टन अमरिंदर पंजाब उलंपिक पदग विजेताओ और नीरा चोपड़ा के लिए कल यानि कि बुद्वार रात के खाने में अपना वादा निभाने के लिए इन में प्रतियेक वियनजन खुद तियार करेंगे बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ